आज हम इस वीडियो में सीखेंगे कि पूर्ववर्ती का विलोम शब्द क्या होता है और इसका अर्थ क्या होता है, और साथ में हम कुछ उदाहरण वाक्यों से भी इसे और अच्छे से समझेंगे। तो सबसे पहले पूर्ववर्ती का अर्थ समझते हैं। पूर्ववर्ती का अर्थ होता है पहले का प्रारंभिक या जो पहले था या जो पूर्व में था, यानी कि कोई चीज़ जो पहले थी या पहले की हो तो उसे हम पूर्ववर्ती कहते हैं। तो पूर्ववर्ती का विलोम शब्द यानी कि विपरीतार्थक शब्द होता है परवर्ती या उत्तरवर्ती, यानी परवर्ती या उत्तरवर्ती दोनों का मतलब होता है कि आगामी, पश्चात या जो बाद में आता है या जो किसी समय के बाद में होता है, यानी कि पूर्व मतलब पहले और उत्तर मतलब बाद में, और वर्ती मतलब होने वाला। तो पहले होने वाले को हम पूर्ववर्ती कहते हैं और बाद में होने वाले को हम उत्तरवर्ती कहते हैं। तो आइए अब हम पूर्ववर्ती और उत्तरवर्ती या परवर्ती को कुछ उदाहरण वाक्यों से समझें। जैसे कि आप ये कह सकते हैं कि वह इस पद पर पूर्ववर्ती अधिकारी था, या फिर आप कह सकते हैं कि पूर्ववर्ती घटनाओं ने इतिहास को बदल दिया, या फिर आप कह सकते हैं परवर्ती पीढ़ी या उत्तरवर्ती पीढ़ी को हमारी धरोहर को संभालना है, या फिर आप कह सकते हैं उत्तरवर्ती योजनाएं पूर्ववर्ती योजनाओं के आधार पर बनाई गई हैं।
अब आप किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।